Hello friends, I am professor Rakesh Aswani. Study tips channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज जो मैं टॉपिक कवर करने जा रहा हूं उसका नाम है BPO. Chapter number five, emerging mode of business का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब BPO क्या होता है, उसके क्या Advantages हैं, उसके क्या Disadvantages हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि फ्यूचर वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आपको मैं सिंपल भाषा में कुछ चीजें समझाने जा रहा हूं। 10 से 15 मिनट का ये वीडियो रहेगा, आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा कि BPO क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि BPO के तीन फॉर्म्स होते हैं। वहां जाने से पहले BPO का फुल फॉर्म क्या होता है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, पॉइंट नंबर 1 पे। BPO का मतलब होता है Business process outsourcing. बिजनेस तो आपको पता है। अब क्या होता है बिजनेस में ना हमें प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है। प्रोसेस का मतलब होता है नंबर ऑफ एक्टिविटीज। बिजनेस करना है तो कई सारे एक्टिविटीज परफॉर्म करने पड़ते हैं। जैसे खाना बनाना एक प्रोसेस होता है, यानी खाना बनाने के लिए हमें सब्जी लानी है, धोनी है, काटनी है, पकानी है, तो प्रोसेस फॉलो करते हैं, स्टेप्स फॉलो करते हैं, बराबर है। वैसे बिजनेस में ना बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, बैक ऑफिस वर्क होता है, यानी बहुत सारा पीछे काम करना पड़ता है। तो आजकल कंपनियां क्या कर रही है, उसको आउटसोर्स कर रही है। आउटसोर्सिंग का मतलब होता है बाहर से चीजें बनवाना। आउटसोर्सिंग मीन्स आपको चीजें बाहर से बनवानी है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक सिंपल सा पहले एग्जाम्पल देता हूं आउटसोर्सिंग का। अगर आपने आउटसोर्सिंग का वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिएगा, आपको उसका लिंक मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आउटसोर्सिंग का पहले मैं आपको एग्जाम्पल दे दूं। होंडा कंपनी का आपने व्हीकल लिया, आपने एक्टिवा खरीदा, तो मेरा सवाल है आपसे, तो क्या होंडा कंपनी ने एक्टिवा के सारे पार्ट्स खुद बनाए? Answer is no. Battery बनाने वाली कंपनी कोई और है, टायर ट्यूब बनाने वाली कंपनी कोई और है, प्लास्टिक के रबर के पार्ट्स बनाने वाली कंपनी कोई और है, ग्लास की कंपनी बनाने वाली कंपनी कोई और है। तो कंपनी क्या करती है, अलग-अलग पार्ट्स जो है अलग-अलग कंपनीज को कॉन्ट्रैक्ट देती है कि आप हमें ये बना के दो, आप हमें ऐसा बना के दो, आप हमें वैसा बना के दो। कंपनी खाली असेंबल करती है, कुछ ही पार्ट्स खुद बनाती है और उसको असेंबल करती है और अपना टैग लगाती है। Are you getting it? तो आजकल हर कंपनी आउटसोर्सिंग करती है। क्यों आउटसोर्सिंग करते हैं? मकसद एक ही है कि अगर हम बाहर से काम करवाएंगे तो अपना टाइम बचेगा, प्लस हमारा कॉस्ट भी कम होगा, क्योंकि जिस बंदे को हम, जिस कंपनी को हम कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं ना, वो उस काम में एक्सपर्ट है, ये उनका रोज का काम है। तो एक तो हमें कॉस्ट कम करना है, दूसरा टाइम बचाना है। ये बचा हुआ टाइम हम दूसरे प्रोजेक्ट में लगा सकते हैं, इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज पे कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं। तो आजकल हर कंपनी आउटसोर्सिंग में आती है और आउटसोर्सिंग को यहाँ पे तीन भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें से पहला है BPO जो आज हम कवर करने जा रहे हैं। बाकी के जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं KPO और LPO, इसका अलग से वीडियो आपके लिए अपलोड किया गया है, डिस्क्रिप्शन चेक कीजिएगा, आपको उसके लिंक मिल जाएंगे, आप उस वीडियो को चेक कर सकते हैं। तो Business process outsourcing के बारे में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अब BPO में ना बहुत सारा बैक ऑफिस वर्क होता है, ये आपके सामने इंश्योरेंस का प्रोसेसिंग करना है। अब क्या होता है, कोई बंदा इंश्योरेंस पॉलिसी ले रहा है तो आप कई सारे डॉक्यूमेंट जमा करते हैं, तो कंपनी उन डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करती है, उनका रिकॉर्ड रखती है, तो ये सब काम करने पड़ते हैं। कस्टमर को कुछ सपोर्ट सर्विस चाहिए, कुछ टेक्निकल सपोर्ट चाहिए, या आईटी हेल्प डेस्क या डिफरेंट डेटा एंट्री, इतना सारा कंपनी डेटा एंटर करती रहती है। अकाउंट्स बुक कीपिंग की हम बात करें, बिजनेसमैन को रिकॉर्ड करना होता है लेन देन के सारे, तो ये सारे काम ना आउटसोर्स किए जाते हैं। उस व्यक्ति को कॉन्टेक्ट दिया जाता है जो उस काम में एक्सपर्ट है। एक और वर्ड आपको दिया गया है वहां पे, फॉर्म प्रोसेसिंग। फॉर एग्जाम्पल, आपने किसी कंपनी का सिम कार्ड लिया, सिम कार्ड लेते समय आपने कुछ डॉक्यूमेंट जमा किए, फॉर्म पे साइन करके दिया, लेकिन कंपनी वो सारे डिटेल्स रिकॉर्ड करेगी अपने पास। कल को कुछ प्रॉब्लम होती है तो पुलिस को वेरिफिकेशन करने में आसानी होगी, तो वो रिकॉर्ड एंटर करते हैं अपने पास। तो ये सब बैक ऑफिस वर्क होता है, बहुत सारी एक्टिविटीज करनी पड़ती हैं। तो ये BPO आजकल बहुत चलते हैं। तो BPO का मतलब क्या है, Business process outsourcing. उसमें ये सारी बातें आती है। डेटा को कन्वर्सेशन करना है, यानी इंफॉर्मेशन को कन्वर्ट करना है, या फिर tele marketing services. Tele marketing, phone पे भी मार्केटिंग करते हैं, आपको स्कीम्स और ऑफर्स बताते हैं कि हमारे कंपनी का सो एंड सो स्कीम है, ऑफर है आपके लिए। तो ये सारे काम ना करने पड़ते हैं। तो BPO का बहुत बड़ा रोल है। चलिए देखते हैं BPO क्या है। अभी मैंने आपको बताया BPO में क्या-क्या एक्टिविटीज होते हैं। ये सारे बैक ऑफिस के काम होते हैं, यानी पीछे बैठ के ये काम करने पड़ते हैं ताकि हमें हमारा बिजनेस चलाने में आसानी हो। तो सबसे पहले व्हाट इज BPO, आपको पहला पॉइंट जो आपको दिख रहा है वो उसका मीनिंग है। BPO is a subset of outsourcing. Subset का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, पार्ट। BPO OUTsourcing का पार्ट है that involves contracting of operations, यानी हम बिजनेस का काम, एक्टिविटी किसी और को दे रहे हैं, रेस्पॉन्सिबिलिटी किसी को दे रहे हैं जो उस काम में एक्सपर्ट है। जिसको हम कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं उसको हमने नाम दिया थर्ड पार्टी सर्विस प्रोवाइडर। ये काम हमने कॉन्ट्रैक्ट किसको दिया, थर्ड पार्टी सर्विस प्रोवाइडर को, कि आप हमें ये काम करके दोगे ताकि मुझे मेरा बिजनेस चलाने में आसानी हो। Point number two, business refers to outsourcing of peripheral activities. Peripheral यानी लेस इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज। फालतू के काम भी अगर हम खुद करेंगे ना तो हम इंपॉर्टेंट काम पे कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाएंगे। तो छोटे मोटे रेगुलर एक्टिविटीज क्या किए जाते हैं, आउटसोर्स किए जाते हैं। क्यों, आगे का लाइन पड़ेगा, टू टू मिनिमाइज कॉस्ट, हमें हमारे खर्चे कम करने हैं और हमें हमारा एफिशिएंसी का लेवल बढ़ाना है, यानी हमें सस्ता और अच्छा काम करना है, तो कुछ चीज़ें हमें आउटसोर्स करनी पड़ेंगी ताकि हमें कंपटीशन फेस करने में आसानी हो, हमें टाइम सेव करने में आसानी हो, इंपॉर्टेंट चीज़ों चीज़ों पे हम कॉन्सेंट्रेट कर सकें। एग्जाम्पल दिया गया कस्टमर केयर सेंटर। अब बैंक वालों को कई सारी इंफॉर्मेशन देनी होती है, क्रेडिट कार्ड के पेमेंट्स लेने होते हैं, लोन का ईएमआई लेना होता है तो फोन करने पड़ते हैं, तो बैंक वाले खुद बैठ के कॉल नहीं करते, वो कस्टमर केयर सेंटर को कॉन्टेक्ट दे देते हैं भाई इन लोगों को कॉल करो, इनसे पैसा कलेक्ट करो। तो ये लोग आपके पीछे लग जाते हैं, कॉल करेंगे, बार बार पूछेंगे कब आना है सर, पैसा आपने नहीं भरा है, कब तक भरेंगे एक्सेट्रा। तो ये आजकल कॉमन हो गया है, कोई भी बैंक खुद काम नहीं करती, बहुत सारी चीजें आउटसोर्स करते रहते हैं। क्लियर है दोस्तों? आगे बढ़ते हैं। की टर्म्स ऑफ BPO यानी इंपॉर्टेंट टर्म्स ऑफ BPO, उसमें तीन चीजें बताई गई है। पहला है ऑफशोर। ऑफशोर क्या होता है? BPO का कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं? उस कंपनी को जो दे रहे हैं जो हमारे देश के बाहर है। सात समुंदर पार किसी कंपनी को हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया तो उसको नाम दिया ऑफशोर। अपने ही देश में किसी कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया तो नाम दिया ऑनशोर। और पड़ोसी देश की कंपनी को अगर हम नेबरिंग कंट्री में अगर कोई कंपनी उसको हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया तो उसको हमने नाम दिया नियर शोर। फ्रेंड्स, ये एक मार्क के लिए ऑब्जेक्टिव में आ सकता है। Offshore, onshore and near shore का मतलब आपको पता होना चाहिए। ऑफशोर यानी सात समुद्र पार किसी दूसरे देश की कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया, ऑनशोर यानी अपने ही देश में किसी कंपनी को हम कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं, और नियर शोर का मतलब होता है पड़ोसी देश में किसी कंपनी को हम कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं। क्लियर है दोस्तों? आपको डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिएगा लाइक वीडियो खत्म होने के बाद, ताकि आपको बहुत सारे वीडियोस का आपको वहां पे लिंक दिखेगा, आपको जो पसंद का हो वीडियो आप उसको देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, चलिए next is advantages of BPO. BPO का क्या फायदा है? ऑलरेडी मैं कुछ चीजें इंट्रोडक्शन में आपको बता चुका हूं। पॉइंट नंबर वन, प्रोडक्टिविटी इंप्रूवमेंट। अब जिनको हमने ये काम दिया है, जिनको हमने टास्क दिया है, उन्होंने पढ़े लिखे लोगों को काम पे रखा है, ट्रेंड लोगों को काम पे रखा है, उनको ट्रेनिंग दी गई है। तो एडुकेटेड और स्किल्ड पीपल को हम टास्क दे रहे हैं तो इससे काम जल्दी होगा, प्रोडक्टिविटी का लेवल बढ़ेगा। उसी से कनेक्टेड है पॉइंट नंबर टू, यानी ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस। जो भी हमारे रिसोर्सेस यानी साधन है, पैसा है, समय है, हमने उसका सही इस्तेमाल करना है, यानी बेस्ट यूज करना है। आउटसोर्सिंग से क्या होता है, हमारा पैसा भी बचता है, जो कि हमारा पॉइंट नंबर थ्री है, पैसा भी बचता है। दूसरा, हमारा टाइम भी कम होता है, हमें सभी चीज़ों पे टाइम देने की जरूरत नहीं है, कुछ चीज़ें हमने दूसरों को करने के लिए दे दी तो हमारा टाइम भी बच रहा है, हमारा पैसा भी बच रहा है। Point number three, reduction in cost. Yes, BPO का कारण ही यही है कि हम दूसरों को काम क्यों दे रहे हैं, इससे हमारा कॉस्ट कम होगा। क्या होता है फ्रेंड्स, अगर हम खुद का कॉल सेंटर खुद लगाएंगे ना तो फिक्स्ड चार्ज जो है कॉस्ट होता है, मतलब मुझे भाड़े पे ऑफिस लेनी पड़ेगी, कंप्यूटर का पैसा, मुझे लाइट का बिल, इंटरनेट का बिल, एम्प्लॉयज़ की सैलरी, ये सब मुझे फिक्स्ड एक्सपेंसेस है। लेकिन अगर मैं आउटसोर्स करता हूं तो जो हिसाब से वो लोग कंप्लेन वगैरह लेंगे, जितना वो काम करेंगे मैं उनको उसके हिसाब से पेमेंट करूंगा। तो कॉस्ट फिक्स्ड से कन्वर्ट हो जाता है किसमें, फ्लेक्सिबल में। कंप्लेंट ज़्यादा है तो हम ज़्यादा पेमेंट करेंगे, कंप्लेंट कम है तो हम पेमेंट कम करेंगे। तो इससे हमारा प्रोडक्टिविटी का लेवल बढ़ता है, यानी अगेन पॉइंट नंबर वन पे आ गए, और इससे हमारी इनकम यानी रेवेन्यू बढ़ती है क्योंकि हमारा कॉस्ट कम होता है। कॉस्ट कम होता है तो अपनी इनकम यानी रेवेन्यू बढ़ जाती है। क्लियर है दोस्तों? Point number four, improved human resources. Outsourcing के जरिए, BPO के जरिए क्या होता है, हमने ऐसी कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया है जिन्होंने अच्छे लोगों को काम पे रखा है, प्लस ऐसे एम्प्लॉयज को वो लोग समय समय पे ट्रेनिंग देते रहते हैं, तो हमें उनकी सेवाएं मिलती रहती है, वो भी एट लो प्राइस, सस्ते में हमको अच्छी क्वालिटी की सर्विस मिल रही है, इसके लिए हमने इसको आउटसोर्स किया। ये तो हो गया सिक्के का एक पहलू। सिक्के का दूसरा पहलू भी है और वो है Disadvantages ऑफ BPO. क्या है disadvantages of BPO? Point number one, communication problem. कई बार क्या होता है, कम्युनिकेशन गैप होता है between two parties, client and vendor. Vendor यानी सेलर, जिसने कॉन्ट्रैक्ट दिया है और जिसको कॉन्ट्रैक्ट दिया, अगर वो दो अलग-अलग देश की कंपनियां हैं तो दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग का लेवल बढ़ेगा, क्योंकि आपस में प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं हो रही है। जहां कम्युनिकेशन नहीं होता है, बातचीत नहीं होती, वहां मिसअंडरस्टैंडिंग की लेवल बढ़ जाती है। ऐसा हुआ तो ये माइनस पॉइंट है, फिर हम एक दूसरे को सेटिस्फाई नहीं कर पाएंगे। कम्युनिकेशन प्रॉब्लम क्यों होती है, उसी से कनेक्टेड है point number two, different time zone. हर देश का टाइम जोन अलग है। यहां हमारे देश में दिन है तो दूसरे देश में रात होती है, बराबर है। वहां दिन है तो यहां पे रात होती है। तो टाइम जोन्स की वजह से कई बार हम आपस में फिजिकल कांटेक्ट नहीं कर पाते, फेस टू फेस कम्युनिकेशन नहीं कर पाते, सिर्फ ऑनलाइन मीटिंग ही हम ले पाएंगे, ऑनलाइन कम्युनिकेशन हम कर पाएंगे, कई बार वो सफिशिएंट नहीं होता। Point number three, loss of control. अब क्या होता है, जब हम दूसरों को कॉन्ट्रैक्ट देते हैं तो हमने अपना कंट्रोल किसी और को दे दिया, वो अपने हिसाब से काम करेगा। अब कई बार वो गलती करेगा तो उसका इफेक्ट हमारे बिजनेस पे पड़ेगा, करे कोई बरे कोई। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि दोनों के बीच में पॉइंट नंबर वन पे आ गए कम्युनिकेशन एरर हो रहे हैं, कम्युनिकेशन बराबर नहीं हो रहा है, डिफरेंट टाइम जोन है, उसका डिफरेंस है, क्लाइंट और कंपनी के बीच में बराबर से बातचीत नहीं हो रही है, तो इसका हमारे प्रोजेक्ट पे, हमारे बिजनेस पे असर पड़ सकता है, जो कि माइनस पॉइंट है। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे advantages and disadvantages of BPO. Friends, अगर आपको मेरे ज्यादा से ज्यादा वीडियोस देखनी है तो तीन ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन जो बीच में आपको दिख रहा है कि आप डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे, वहां पे वीडियोस का लिंक दिया रहता है, आप किसी को भी क्लिक करके वीडियो को डायरेक्टली देख सकते हैं। दूसरा, आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा Instagram आईडी है I am R O C sir. कभी भी कोई वीडियो अपलोड होता है तो उसका स्टोरी मैं जो है Instagram की स्टोरी में उसको अपलोड कर देता हूँ ताकि लोगों को पता चले कि आज कौन सा वीडियो अपलोड हुआ। प्लस मैंने मोटिवेशनल शायरीज भी Instagram पे अपलोड की आपके बेनिफिट के लिए। और अगर आपको मेरे ज़्यादा वीडियोस देखने हैं तो ऊपर कुछ चीज़ें आपको दिख रही है। आप जैसे ही मेरे चैनल study tips चैनल पे क्लिक करेंगे तो होम पेज ओपन होगा। होम पेज यानी मेन पेज, वहाँ पे एक वर्ड दिखेगा प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट का मतलब होता है फोल्डर्स बने हुए हैं, चैप्टर वाइज, स्टैंडर्ड वाइज, इलेवेंथ के, ट्वेल्थ के, ocm के, Business studies के, आप जो चाहें देख सकते हैं। नंबर वाइज वीडियोस आपके चलते रहेंगे, आपके लिए वीडियोस ढूंढने में आपको परेशानी नहीं होगी। मेरे वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you all for your love and support.